हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएँगे कैबेज या पत्ता गोभी का कचुम्बर। इसको बनाने के लिए पत्ता गोभी को अच्छे से धो लिया है और इसको एकदम बारीक टुकड़ों में काट लिया है और ये कुछ हरी मिर्च ले ली है और तड़के में जाएगा राई आधी टीस्पून, आधी ये वन फोर टीस्पून हल्दी और वन फोर टीस्पून हींग और हाफ़ टी स्पून लौंग और काली मिर्च का पाउडर, नमक स्वादानुसार। इसके अंदर ज़्यादा मसाला नहीं होता है। ये गया तेल तेल हो गया गरम, इसके अंदर डाली राई। जैसे ही राई क्रैकल होती है तो सबसे पहले इसके अंदर डाल देंगे हरी मिर्च। और ये डायरेक्ट तेल में जब भी कुछ चीज़ डालें तो गैस की आंच को स्लो कर लें। तो हरी मिर्च डाल के तुरंत पहले तो ढक्कन कवर कर लिया ताकि ऑयल ना उड़े। और इसके बाद आधी मिनट बाद अपने ढक्कन हटा लेंगे। और अब इसके अंदर डाल देंगे हल्दी, हींग और काली मिर्च लौंग का पाउडर और तुरंत ही अपने कैबेज डाल देंगे ताकि मसाले जले नहीं। और इसको ये देखिए स्वाद अनुसार डाल देंगे नमक और ये गया अपना नमक। इसको अब अपने मिक्स कर देते हैं, आँच को मीडियम कर देंगे अब। और मीडियम आँच पे मिक्स करके इसको ये होने देते हैं दो मिनट कवर करके। तो ये देखिए अपना ये बस एकदम कच्चा पक्का ही होता है एक तरह से कचुम्बर या मतलब साइड डिश खाने के साथ। तो ये दो मिनट ढक्कन कवर कर देंगे और बस तुरंत हटा लेंगे और वापस इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो दो मिनट और होने देंगे मीडियम आंच पे ही। और बाकी ये ऐसे ही कच्चा पक्का होता है। तो आपको जिस तरह से भी पसंद हो, थोड़ा ज़्यादा पका पसंद हो तो थोड़ी देर और गैस पे रख सकते हैं। बाकी shambharo या कचुम्बर बोले तो बस इतने पे ही ये कुक हो गया है, गैस को कर दिया बंद टोटली चार पाँच मिनट के अंदर। और ये देखिए अपना बढ़िया सा कचुम्बर, इसको आप खाने के साथ साइड डिश के तौर पे खा सकते हैं, सलाद या कचुम्बर के तरीके से। और ये लास्ट में इसके ऊपर डाल दिया नींबू और इसको भी अच्छे से कर लेते हैं मिक्स, ताकि बढ़िया सा अपना कचुम्बर का टेस्ट आए। और ये कैबेज के कचुम्बर को मैंने लंच के साथ खाने के लिए बनाया है तो मेरे लंच के अंदर है ये पराठे है, भिंडी, प्याज वाली भिंडी की सब्ज़ी है, भाखरी बनाई है, कटहल की, कटहल का अचार है, दाल है, आलू परवल की सूखी सब्ज़ी है, भरवा करेला है और साथ में है चावल। तो ये कचुम्बर इसके साथ खाने के लिए बनाया है। मेरे वीडियो को इसी तरह से देखने के लिए प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल समय से मिल जाए। Please like, share and subscribe my channel and follow my Facebook page. Thank you.